नमस्कार दोस्तों गुरुवार का दिन भगवान नाराण को समर्पित है इसके अलावा ये दिन को गुरुदेव ब्रहस्पति का भी माना जाता है जोतिश शास्त्र के अनुसार ब्रहस्पति देव वेवाहिक जीवन का स्थिती, ज्यान, भागे आधिकार निर्धारन करने वाले माने गए हैं कुंडिली में अगर ब्रहस्पति शुबह स्थान पर है तो भागे का उद्य होता है और आर्थिक व्रधी होती है और अशुब ब्रहस्पति जीवन में कई तरह की समस्याओं को सामना करवाता है इसलिए जोतिश शास्त्र में गुरुवार के दिन कई कारियों के करने की मनाहीं बताई गई है इनके करने से तरक्की और सौबहागे में कमी आती है तो आईए जानते हैं गुरुवार के दिन कौन से कारे नहीं करने चाहिए सबसे पहले आपको बता दें कि गुरु ग्रहे को महिलाओं की जन्म कुंडली में पती और संतान का कारक माना जाता है अगर गुरुवार को महिलाएं अपना सिर्ध होती है या फिर बाल काटती है तो इससे ब्रहस्पती कमजोर होता है ब्रहस्पती कमजोर होने से पती और संतान का भविश्य प्रभावित होता है उनकी उन्निती रुख जाती है तो वहीं इस दिन पुरुशों को बाल और दाड़ी नहीं कटवानी चाहिए कहते हैं ऐसा करने से उनकी आयू कम होती है और महिलाओं के स्वभागे में बाधा आती है शास्तरों के अनुसार गुरुवार को पोचा लगाना, कपड़े धोना, घर का कबाड़ बाहर करना, फेशियल, वैक्सिंग, आदि करना भी वरजित माना गया है इन कारेओं का दुश प्रभाव गुरु ग्रहे को कमजोर करता है, इसे आपकी तरक्की और प्रमोशन में बाधा आ सकती है इसके लावा आपको बता दें, अगर कोई व्यक्ती गुरुवार को नाखुन काटता है, तो ये अप्चगुन माना जाता है इसकी वजह से कारेओं में परेशानिया बढ़ सकती है और घर से बरकत भी जाने लगती है जोतिश शास्त्र के अनुसार गुरुवार को किसी को उधार देने या किसी को पैसे देने से बचना चाहिए धन का लिंदिन करने से ब्रहसपती के कारक तत्वों का प्रभाव हलका होता है ऐसा करने से आर्थिक परेशानी का सामना करना पड़ सकता है आपकी जानकारी के लिए बता दें इस दिन केले के पेड़ की पूजा की जाती है और इस दिन केले का फल खाने से गुरू अशुप फल देता है तो चलिए अब आपको बताते हैं इस दिन क्या करना चाहिए शास्तरों के अनुसार ब्रहस्पती देव की विशेस कृपा पाने के लिए गुरूबार के दिन केले के पौधे में जल चड़ा कर उसकी जड़ में मुटी भर, चने की, भीगी हुई दाल और गुड की एक डली डालनी चाहिए गुरूबार को पूजा करने के बाद माथे पर पीले चंदन या हल्दी का तिलक लगाना चाहिए इसे गुरू मजबूत होता है इस दिन पीले रंग के वस्तर धारन करने चाहिए और खाने में पीली वस्तूं को शामिल करना चाहिए धार्मिक शास्तरों के अनुसार गुरूबार को नाराण का दिन होता है ये बात तो ठीक है पर नाराण तभी प्रसंद होंगे जब आप उनके साथ उनकी पत्नी यानि की लक्षमी जी की भी पूजा करेंगे गुरूबार को लक्षमी नाराण दोनों की एक साथ पूजा करने से जीवन में खुशी आती है और पती पत्नी के बीच कभी दूर्या नहीं आती साथी धन में भी व्रद्धी होती है कुंडिली टीवी डेस्क से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट धन्यवाद